बेरोजगार बैठने से बढ़िया है कि आप लोग अपने गाड़ी लीजिए, ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास है ही। ola Uber में सबसे बड़ी अच्छी गाड़ी कौन सी है जिसका माइलेज भी अच्छा हो, खर्चे भी, आपको अर्निंग करना है या शौकीन पालना है। नमस्कार, मैं अपने यूट्यूब चैनल AT VLOGS में करता हूँ सभी को स्वागत। दोस्तों एक बार जय श्री राम। दोस्तों आप लोग 2024 आ चुका है, आप लोग अपने बेरोजगार बैठने से बढ़िया है कि आप लोग अपने गाड़ी लीजिए, ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास है ही, गाड़ी चलाने का नॉलेज है। तो सब चलिए सबसे बड़ी बात करते हैं आज कि आपके लिए सबसे बड़ी बात कि ola Uber में सबसे बड़ी अच्छी गाड़ी कौन सी है जिसका माइलेज भी अच्छा हो, खर्चे भी कम हो और क्या कि कंफर्टेबल हो आपके लिए प्राइस में। तो आप नए से स्टार्ट करें, पुराने से स्टार्ट करें, आप वीडियो में बने रहना, आप लोगों को सब कुछ देखने को मिलेगा इसी ब्लॉग में। मैं अपने यूट्यूब चैनल पे इस तरह के कंटेंट लाता रहता हूँ, तो मुझे जरूर follow कीजिएगा फेसबुक पे भी। तो चलिए दोस्तों, आपका मेन पर्पस क्या है, आपको अर्निंग करना है या शौकीन पालना है? तो देखिए सबसे पहले सभी का इस लाइन में आने का सबका ऑप्शन होता है कि हम अर्निंग करना चाहते हैं, है ना। तो अर्निंग करने के लिए सबसे बेस्ट गाड़ी कौन सी है? देखिए एक एनसीआर है, जैसे कि दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, सत्तर मतलब सौ किलोमीटर के दायरे में लगभग एनसीआर आता है। आप वहां पे जाकर के काम कर सकते हैं। वो गाड़ी कौन सी होगी? गाड़ी अगर आपके बजट के हिसाब से ठीक है, बजट नॉर्मल है, ना ना ज़्यादा ना कम, तो आप वैगनार पे जा सकते हैं। वैगनार की माइलेज भी अच्छी है, 25 की माइलेज देता है। और वैगनार एनसीआर के लिए छोटी छोटी गलियों में जाना वो बहुत बड़ा अच्छा है रिस्पॉन्स है उसके लिए। और आप अगर थोड़ा सा थोड़ा सा बजट ज़्यादा अच्छा है तो आप डिजायर पे जा सकते हैं। डिजायर डिजायर की भी अच्छी सर्विस, अच्छी क्वालिटी है, सर्विस भी मेंटेन आपका लगभग 3 से 4 हज़ार रुपये पर मंथ का आता है, उसमें भी आपको कोई इशू नहीं आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। और दूसरी कि आप थोड़ा सा अच्छा और हैवी फीचर्स एंड टेक्नोलॉजी में जाएंगे तो ऑरा भी ट्राई कर सकते हैं। ऑरा भी अच्छी गाड़ी है, ऑरा में भी आपकी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऑरा में ये होता है कि आपके सेफ्टी फीचर्स बोला जाए तो बॉडी मेंटेन अच्छा है उसका, सडान गाड़ी है, आजकल लोग सडान में ज़्यादा रिपेयर प्रिपेयर करते हैं। और उसके बाद आप डिजायर हो या ऑरा या इटियोस, इससे आप दिल्ली में भी काम कर सकते हो, दिल्ली से बाहर भी काम कर सकते हो। तो इस तरीके से भी आप काम कर सकते हो। इसके अलावा देखो जो भी भाई आता है सबसे बेस्ट कार इस चीज़ को माना जाता है। मैं अभी भी कहता हूँ कि सबसे छोटी गाड़ी से स्टार्ट कीजिए ताकि आने वाला टाइम में आपका लॉस ना हो, है ना। और उसके बाद आप जैसे जैसे आपकी अर्निंग बढ़ेगी, जैसे जैसे अच्छी क्वालिटी का आपको ज़रूरत पड़ेगी गाड़ी की, तो आप अपने हिसाब से Aura, Dzire, Ertiga, Innova, Crysta सब ले सकते हैं, है ना। तो सबसे बेस्ट एंड बेस्ट गाड़ी है डिजायर एंड वैगनार। गाड़ी भी मेंटेन है, अच्छा क्वालिटी में मिल जाएगा आपको, कम बजट ज़्यादा प्रॉफिट। दूसरी बात कि उसका मेंटेन भी बहुत कम आता है, जैसे तीन हज़ार से पैंतीस सौ, चार हज़ार रुपये हर महीने का खर्चा आता है। गाड़ी ई एम आई में कंफर्टेबल है, पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार के अंदर आप इतना ई एम आई आराम से पे कर लोगे। बड़ी गाड़ी का पच्चीस तीस हज़ार रुपये ई एम आई आएगी, उतना आप कमा नहीं पाओगे। और ola Uber में तो खास करके नहीं इतना कमा पाओगे बड़ी गाड़ी से, छोटी गाड़ी से आप इतना आराम से कमा सकते हो। लाइक अब ये समझ के चलो कि घर में बैठने से क्या फ़ायदा है ना, तो आपको करना चाहिए काम, घर में बैठने से कोई फ़ायदा नहीं है। और टैक्सी लाइन एक ऐसा लाइन है कि आपको गाड़ी लेके रोड पे निकले हो तो पंद्रह घंटे आपको ड्यूटी देनी है, पंद्रह घंटे कम से कम ऑनलाइन डिवाइस को रखना है और अपनी आ, काम करना है। कोई भी ड्यूटी स्किप नहीं करनी है। लगभग मतलब एक दो परसेंट आप कर लेंगे तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा करेंगे तो आपका बुकिंग नहीं मिलेगा। ये चीज़ भी ध्यान में रखना है आप लोगों को। और सबसे बड़ी बात कि उसके साथ साथ आपको कस्टमर बेस अपनी बनानी है। अगर आप अपनी कस्टमर बेस बनाते हैं तो बहुत ही ईजिली आप अच्छा ग्रो कर पाएंगे। अगर नहीं बना पाते हैं तो भाई फिर इस लाइन में मत आइए, ठीक है। तो मैं सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि घर बैठने से कोई फ़ायदा नहीं है। बेस्ट एंड बेस्ट कार है ola Uber के लिए वैगनार, डिजायर दोस्तों। तो आप लोग ट्राई कीजिए और कोई भी हेल्प चाहिए आप लोगों को मेरे से तो ये डिस्प्ले पर नंबर चल रहा है, आप इस पर मुझे कॉल कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। हो सकता है कि किसी कारण मैं फ़ोन नहीं उठा पाऊँ तो आप मुझे ये, ये जो नंबर है इस पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं अपनी कोई भी कन्फ्यूजन डाउट करने के लिए। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि गाड़ी ले कौन, मतलब गाड़ी का नंबर कहाँ के ले, ठीक है। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि अगर आप जहाँ के रहने वाले, जहाँ का वोटर है, जहाँ का आइडेंटिटी कार्ड है आपका, आईडी प्रूफ, वहाँ के नाम से रजिस्ट्रेशन ले, ज़्यादा बेहतर होगा। क्यों? क्योंकि कोई भी समस्या नहीं आएगी गाड़ी रजिस्ट्रेशन होने में, क्योंकि वहाँ के लोकल आरटीओ को भी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना दोस्तों। अगर जैसे आप दिल्ली में रहते हो, दिल्ली से बाहर का रजिस्ट्रेशन कराते हो तो उसके लिए बहुत पापड़ बेलना पड़ सकता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात कि दोस्तों आ, समझ लीजिए कि वन आरटी गाड़ी का मतलब क्या होता है। वन आरटी गाड़ी दिल्ली एनसीआर के लिए होता है, जिसके गाड़ी पर आपने देखा होगा दिल्ली में one R T B D C जो भी आता है, ये गाड़ी मतलब रेडियो टैक्सी दिल्ली एनसीआर के लिए है। One Z all India permit होता है। ऑल इंडिया परमिट मतलब आप नेशनल परमिट में हो, इंडिया के किसी भी कोने में जाओगे आपको कोई रोकने वाला नहीं है, है ना बॉस। तो ये चीज़ आपको भी माइंड सेट में बैठाना है कि किस दिशा में काम करना है।
अगर मैं ये कोशिश यही कहूँगा आप लोगों को रेफरेंस में कि अगर आप बड़ी गाड़ी लेते हो जैसे डिजायर वगैरह, तो भाई आप ऑल इंडिया परमिट लो, थोड़ा सा टैक्स महंगा पड़ेगा लेकिन आप आज़ाद रहोगे, खुला रहोगे और अपने विल का के हिसाब से ड्राइव कर सकते हो रोड पे। तो आप लोग ट्राई कीजिए, घर बैठने से कुछ फायदा नहीं है, रोड पे उतरिए, बहुत काम ठीक है, काम की कोई दिक्कत नहीं होती, करने वाले की दिक्कत होती है, ठीक है ना। पता है क्यों? क्योंकि सबको घर बैठे चाहिए पैसा, भाई ऐसा तो हो नहीं सकता। घर बैठे पैसा चाहिए तो यूट्यूब पे इस्तेमाल करो, यूट्यूब पे वीडियो बना के डालो, आप वीडियो अपनी अपनी टैलेंट को दिखाओ, चाहे वो किसी भी लाइन में हो, है ना, वहां से भी आप पैसा कमा सकते हो। तो भाई अपन तो चॉइस किया गाड़ी टैक्सी लाइन चलाने का, और ऊपर वाले प्रभु श्री राम की और खाटू श्याम वाले बाबा की कृपा से, बाबा की कृपा से सब कुछ चल रहा है ठीक ठाक, ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत वाली बात है। देखिए जब तक आप कम, काम करेंगे नहीं तब तक बहुत ही ज़्यादा परेशानी आएगी, जब करने लगेंगे तो परेशानियां भी खड़ी रहेगी तो आपको देख के चली जाएगी, है ना। देखिए हर काम का ना दो पहलू होता है, एक घाटा एक मुनाफा। मतलब सरल भाषा में बता रहा हूँ, प्रॉफिट एक लॉस का जरिया होता है, चाहे कोई भी काम करते हो आप, चाहे छोटा बिजनेस करो या बड़ा बिजनेस करो। आप सो, समझो कि आप दूध की दुकान खोले हो, दूध फट गया तो लॉस है, दूध बिक गया तो प्रॉफिट है। तो यही चीजें हैं हर लाइन में। तो आप लोगों को भी ola Uber ट्राई करना चाहिए और कस्टमर बेस बनाना चाहिए। मेन कस्टमर बेस है, कस्टमर जितना बेस बनाएंगे ना आप उतना अच्छा होगा। कंपटीशन को चैलेंज करना है। बड़ी बड़ी कंपनियां मेक माई ट्रिप, गोजो सवारी, बड़ी बड़ी कंपनियां गो आई वो, इजी माई ट्रिप, सारी कंपनी कैसे कस्टमर बेस बनाती है। कस्टमर को टाइम टू टाइम अपनी रेट अच्छा सजेस्ट कीजिए कि इस टाइम पे ये रेट चल रहा है, आप हमसे गाड़ी बुक कीजिए। इस तरीके से आप अपने कस्टमर को अपनी तरफ खींच सकते हो, ठीक है। और बहुत सारी कंपनी में ऐप आ चुकी है, उस ऐप के माध्यम से आप, आपके पास एक गाड़ी है लेकिन दस गाड़ी आप लगा सकते हो, है ना। उस पर भी मैं आपको आगे आने वाले वीडियो बनाऊंगा। तो आप लोग बस यही रिक्वेस्ट करूंगा कि घर बैठने से बढ़िया नहीं है, पढ़ लिख के भी आदमी बेकार की तरह गलियों में घूमता है, व्हाट्सअप चेक करता है, ये करता है, वो करता है, बहुत सारे रास्ता है। व्हाट्सअप पे भी आपका ड्यूटी मिलती है। तो जब आप इस लाइन में घुसेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें जानकारियां मिलना शुरू हो जाएगा। और देखिए कहते हैं ना कि पढ़ लिख के मूर्ख बनने से बढ़िया है कि चुपचाप मूर्ख बन जाओ। पढ़ लिख के मूर्ख बनने से बढ़िया है कि चुपचाप मूर्ख बन जाओ। चार ड्राइवर बात कर रहे हो वहां पे चुपचाप सुनते रहो उनकी बात, उनसे क्या होगा आपको चार नॉलेज मिल जाएगी। आप उनके बीच में ज्यादा एडवांस ना बनेंगे तो आपको लोग बेवकूफ समझेंगे। लेकिन कहते हैं ना कि कामयाबी ऐसे लाओ, घर मतलब अपने आप को एक जंजीर में बंद कर दो और कामयाबी ऐस, एक दिन ऐसा आएगी कि जंजीर में मतलब समझना कि मैं क्या कहना चाहता हूँ कि आप ऐसे काम में लिप्त हो जाओ अपने काम में कि आने वाला टाइम में कि लोगों आपकी तारीफ करना शुरू हो जाए। बहुत लोगों का उदाहरण दूं तो पीछे एक भाई साहब थे जो कैब में अपने एक बैरिकेड क्रिएट कर दिए, चाय लो बिस्कुट लो, उस तरीके से भी आप कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है। एक्चुअली अपनी माइंड सेट को इस्तेमाल करना है आपको, माइंड सेट का इस्तेमाल करेंगे और आप अच्छा ग्रो करेंगे। ऐसा नहीं है टैक्सी लाइन है कि आप रोड पर निकलते हो, रोड पर जब निकलते हो तो आपको क्या होता है कि कुछ ना कुछ पैसे लेके जाते हो, गाड़ी की ईएमआई तो निकलेगी निकलेगी, साथ में आपके खर्चे भी निकल जाएंगे, है ना। तो आप लोग भी, मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि आप लोग रोड पर आइए, काम कीजिए, थोड़ी सी अपनी लाइफ स्टाइल को साइड में डालिए, क्योंकि मेन सेविंग पॉइंट होता है अभी इस टाइम सबसे ज्यादा सेविंग पॉइंट आपको करना बहुत जरूरी है। एक गाड़ी, दो गाड़ी, तीन गाड़ी कब खरीद लेंगे आपको कुछ पता नहीं होगा दोस्तों, है ना। तो चलिए दोस्तों, इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं, बहुत लंबा हो जाता है कई बार, तो आप लोग को अच्छा नहीं लगता है, बोरिंग पॉइंट होने लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। आप लोग कमेंट कीजिएगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप लिंक है, मेरे व्हाट्सअप ग्रुप है, वहां पे भी आप कनेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं मेरे से। मेरे से कनेक्ट होने कोई पैसा नहीं लगता आपको, है ना। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, आगे के वीडियो मिलने के लिए आप लोगों को न्यू यूट्यूब नोटिफिकेशन भेजता रहता है। मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आप लोगों को एक नोटिफिकेशन जाता है। तो थैंक यू, आप लोग मेरी यहाँ तक वीडियो देखी। जय हिंद, जय भारत।